हर इंसान को स्कूल जाना चाहिए और उसे अच्छे ग्रेड्स लाकर उसे अपनी अच्छी नौकरी ढूंढनी चाहिए, राइट? अपने आसपास सभी को यही लगता है, लेकिन रॉबर्ट कियोसाकी कहते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है। इतने लोग फिनेंशियल स्ट्रगल कर रहे हैं, पैसों की प्रॉब्लम से निकल रहे हैं, इसका सबसे बड़ा कारण है हमारा एजुकेशन सिस्टम। स्कूल यह सिखाती है कि पैसों के लिए काम कैसे करें, यानी कि जॉब कैसे करें, लेकिन यह नहीं सिखाती कि पैसा उनके लिए काम कैसे करे। और इस कमी की ही वजह से आज इतने लोग हाईली एजुकेटेड होने के बाद भी यह नहीं जान पाते हैं कि पैसे को मैनेज कैसे करें, जिसकी वजह से majority of people bill pay करना और नेक्स्ट पेमेंट के लिए काम करना इसी में फंस जाते हैं, इससे कभी बाहर निकल ही नहीं पाते हैं, इस चूहे की रेस से बाहर कभी निकल ही नहीं पाते हैं। रॉबर्ट कियोसाकी ने यह सब इनकी बेस्ट सेलिंग बुक में समझाया है, Rich dad poor dad, यानी अमीर बाप और गरीब बाप। कियोसाकी के दो पिता थे, एक गरीब और दूसरा अमीर। रॉबर्ट ने अपने पिता को बुक में गरीब बाप कहा है और दूसरे उनके फ्रेंड के पिता को उन्होंने अमीर बाप कहा है। गरीब बाप ने पीएचडी की है, लेकिन अमीर बाप आठवीं पास भी नहीं कर पाया। गरीब बाप कहता था बड़ा इंसान बनने के लिए खूब पढ़ लिख कर अच्छी नौकरी करनी चाहिए, लेकिन अमीर बाप कहता था बड़ा इंसान बनने के लिए पढ़ लिख कर खुद की कंपनी खोलनी चाहिए ताकि दूसरों को अच्छी नौकरी दे सके। गरीब बाप कहता था पैसों से ही प्रॉब्लम आती है, अमीर बाप कहता था कि पैसों से पावर मिलती है, पैसों का ना होना प्रॉब्लम है। गरीब बाप महंगी चीज़ें खरीदने से मना करता था और कहता था कि इसे नहीं खरीद सकते। अमीर बाप कहता था कि इनकम बढ़ाने के रास्ते निकालो, आप सब कुछ खरीद सकते हो। रॉबर्ट अपने दोनों बापों की बातें सुनकर बड़ा हुआ और उसे अपने अमीर बाप की बातें सही लगी। उनकी बातें मानकर रॉबर्ट ने भी बहुत कमाया और अमीर बन गया। फिर रॉबर्ट ने यह सब अपनी एक बुक में शेयर किया जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। कियोसाकी ने पैसों की प्रॉब्लम की जड़ जो बताई है, इस ट्रबल का फंडामेंटल बताया है, वो है कि जॉब एक शॉर्ट टर्म सोल्यूशन है लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम की। लोगों को लगता है कि अगर वो आगे बढ़ जाएंगे, उनको अच्छी जॉब मिल जाएगी तो उनको सब कुछ मिल जाएगा। जबकि अगर आपको पता नहीं है कि पैसा कैसे काम करता है तो पैसा आपके हाथ ज़्यादा नहीं आ सकता। केवल पैसा सब कुछ सॉल्व नहीं कर सकता, क्योंकि पैसा जैसे आता है आपके खर्चे, आपकी ज़रूरतें, आपके कर्ज भी बढ़ जाते हैं। तो फिर पैसों के मामले में आगे बढ़कर फिनेंशियल आज़ाद होने का सीक्रेट क्या है? अब जो मैं बोलने वाला हूँ उसे ध्यान से सुने। पहले ये जाने कि एसेट क्या है, फिर उसे बढ़ाए, आप अमीर बन जाओगे। बस इतना ही, एकदम इजी है। प्रॉब्लम यह है कि लोगों को प्रॉपरली यह नहीं सिखाया गया है कि पैसे कैसे खर्च करें। आपको इन दोनों के बीच का फ़र्क पता होना बहुत ज़रूरी है कि एसेट होती है वो आपकी जेब में पैसा डालती है और लाइबिलिटी होती है जो आपके जेब से पैसा निकालती है। कियोसाकी का मेन पॉइंट यह है कि फिनेंशियली इंडिपेंडेंट होने का पैसों की जो झंझट है उससे ऊपर आने का एक ही तरीका है कि अपनी उस एसेट को बढ़ाओ जिससे होने वाली इनकम से आपके खर्चे निकाल सको। शेयर मार्केट के जादूगर वॉरेन बफेट ने भी कहा था, कभी भी सिंगल इनकम पर डिपेंड मत रहो। तो आपको भी अपनी एसेट को बढ़ाना होगा जिससे आपकी इनकम होती हो। जबकि ज़्यादातर लोग ये नहीं करके बड़ी बड़ी महंगी चीज़ें खरीद लेते हैं जो कि लाइबिलिटीज़ होती है, जबकि वही पैसा जाना चाहिए एसेट्स को बढ़ाने में जहाँ से आपकी इनकम शुरू हो जाए। ऐसे ऐसे करते हुए जब आपके इनकम के सोर्स बढ़ जाते हैं तब आपके खर्चे भी आपके ऊपर भारी नहीं लगते हैं। वो खर्चे एसेट से होने वाले इनकम से ही पूरे हो जाएंगे, जहाँ पर आपको कोई भी काम नहीं करना पड़ रहा है, क्योंकि एसेट्स आपने वही खरीदी है जो आपके बिना मौजूदगी में पैसा कमा कर दे रही है। अब एसेट का मतलब यह ना समझे कि यह आपका घर आपका एसेट है, क्योंकि आपके घर से आपकी कोई कमाई नहीं हो रही है, वहाँ से आपकी कोई इनकम नहीं हो रही है। एसेट का मीन्स है जहाँ से आपकी इनकम हो रही हो और आपको वहाँ कोई काम नहीं करना पड़ रहा है। तो अगर आप अपने घर का कुछ पार्ट रेंट देते हो तब आपके लिए वो एसेट होगा। आपने एक कार खरीद कर एक ड्राइवर को हायर किया और ड्राइवर को 50% कमीशन देकर काम पर लगा रहे हो, ये आपकी एसेट है। अपने बिजनेस की ब्रांचेस दूसरी जगह पर भी लगाकर वहाँ बंदों को लगा दिए, वो आपकी एसेट है। अमीर लोग ज़्यादा अमीर इसलिए बन जाते हैं क्योंकि वे लोग अपनी एसेट्स को इतनी बढ़ा देते हैं कि एट द एंड वो उस मुकाम तक पहुंच जाते हैं, उनके सारे खर्चे भी मिला देते हैं, उसका टोटल काफ़ी कम होता है उनके टोटल इनकम जो अलग-अलग एसेट से होती है। गरीब लोग अपनी शुरू से लाइबिलिटीज़ बढ़ा देते हैं और फिर चूहे की रेस में फंस जाते हैं, बल्कि अमीर लोग एक बार एसेट्स बढ़ा देते हैं फिर खर्चे करते हैं। कुछ लोग पैसे कमाते हैं, उनकी इनकम भी बढ़ती है, लेकिन at the end last month फिर उनके पास पैसे नहीं बचते क्योंकि इनकम के साथ में उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं। यानी कि एसेट बिल्कुल भी नहीं बढ़ी लेकिन उनकी लाइबिलिटीज़ बढ़ गई। यहाँ पर अमीर लोग अच्छा इसलिए कर जाते हैं क्योंकि उनकी एसेट्स उनके टोटल खर्चे से ज़्यादा कमा कर देती है और फिर से कुछ कमाई के पार्ट से अपनी एसेट को और बढ़ा देते हैं। उनकी एसेट्स लाइबिलिटीज़ से तेज स्पीड से बढ़ती है। अगर आपको अमीर बनना है तो अपनी इनकम बढ़ाने के बारे में मत सोचो, अपनी एसेट्स बढ़ा दो, इनकम अपने आप बढ़ जाएगी। ज़्यादातर लोगों की कमाई उनके प्रोफेशन से होती है, वो जो काम करते हैं उनसे होती है, लेकिन अमीर लोगों की इनकम उनके एसेट से होती है। अगर आपको भी कोई महंगी चीज़ खरीदनी है तो अपनी एसेट्स इतनी बढ़ा दो कि वो आपके खर्चे को कवर कर सके। कोई भी बड़ी चीज़ खरीदो तो पहले महंगी ना खरीदे, बस आपकी ज़रूरत पूरी हो सके उतनी ही खरीदे। फिर जैसे ही आपके एसेट्स बढ़ जाए उसके अकॉर्डिंग आप जो भी इस्तेमाल करते हो उसे महंगे करते जाए, पर ध्यान रहे आपके खर्चे आपकी इनकम से कम स्पीड से बढ़नी चाहिए।
हमेशा अपना फोकस एसेट्स के ग्राफ, लाइबिलिटीज़ के ग्राफ से तेज ऊपर ले जाने पर होना चाहिए। खर्चा करना, अपने शौक की चीज़ें खरीदना प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम शुरू होती है जब इनकम और खर्चे के ग्राफ को मैनेज करके नहीं चलते हैं। पैसा कैसे काम करता है उसके बारे में सीखते रहो। Investing, accounting, market, sales, the law, marketing, leadership, writing, speaking, negotiating, इन सब के बारे में जानते रहो, पढ़ते रहो और अपना टाइम उन लोगों के साथ में भी स्पेंड करो जो आपसे ज़्यादा जानते हो इन सब के बारे में। अपने नॉलेज में इन्वेस्ट करो। नॉलेज में किया गया इन्वेस्टमेंट हमेशा अच्छा रिटर्न देता है। हमेशा कुछ ना कुछ सीखने के लिए काम करो, कमाने के लिए नहीं। शुरू में इन्वेस्टमेंट मत करो, पहले इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं उसे सीखने में इन्वेस्टमेंट करो, because the more you learn the more you earn. जितना आप सीखते हो उतना आप कमाते हो, क्योंकि नॉलेज में किया गया इन्वेस्टमेंट हमेशा आपको अच्छा रिटर्न देता है।